वीवान आप सब कैसे हो ऐसे मुझे उमीद है कि आप सब ठीकी होंगे तो जो बाहर का व्यू देख रहे हैं उन्हें मेरे घर के बगल का है तो अच्छा लग रहा है ना एदेखो अगर अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताना है क्योंकि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है उधर जो दिखाई दे रहा है वो मेरी पाड़ी है अभी चोटी सी है तो किसी ने मुझे कमेंट किया था कि भावी आप कितना जूट बोलती हो योग यूटूबर होकर इतना जूट बोलती है तो जूट मैंने कब बोला जो मेरे रियल होती है वही मैं आप लोग के साथ सेयर कर देती हूँ मैंने कोई भी बात कभी चुपाती नहीं हूँ सच्चा है सामने आ जाती है इसलिए आप भी आप लोग भी कभी जूट मत बोलिए जूट का सारा लेकि आप कितने दिन काम कर सकते हो बहुत कर सकते हो एक महेने दो महेने तीन महेने उसके बाद अगर आपको जूट पकड़ा गया तो धीरे धीरे आप खोदी बंद हो जाओगे ना इसलिए जूट कभी नहीं बोलना चाहिए क्योंकि मैं जूट बोलती नहीं हूँ और आप लोगों को पता भी है मैं सत्य हमेशा बोलती हूँ जान भी देखो जा रही है पनी मामा के पास तो आज मैं अपना ब्लाग साम से स्टार्ट कर रही हूँ आई होप आप लोग को मेरा ब्लाग पसंद जरूर आएगा तो यह आप लोग देख सकते हो और किसी ने बोला कि भाभी आप जो है साम के समय अचनान कर रही हूँ और मतलब साम हो चुकी है चार बच के 45 इनट हो रहे हैं और आप बोल रहे हूँ कि अब हम नहां के आए हैं कितना जूट बोलती हूँ आपको पता होना चाहिए ना देखो जिसे साम है तो साम का धूप कुछ इस तरिके से होता है है ना और सुबा जब मैं आप लोग को इसा सियर करती हूँ तो सुबा का धूप कुछ अलग तरिके से होता है तो आपको पता होना चाहिए ना साम है कि सुबा है और वैसे हम हमेसा जब भी हम अपने ब्लग चायर करते हैं आप अरं पर लोग को बता देते हैं कि सूभा है या साम है या दोपार का समय है ऑई दुखने लगता है क्योंकि हैसे कै ranih पकुड़ो nato को दर्द होने लगता है कि नहीं ? souvent कर देटी को नहीं करती हैं है कि आप अगर को कई अ technical करता दिए के नकल करते हूं कुछ है अगर को पयुक्त है कि मैंाघ design करती हूं कुछ लोग देखायई का नविदि का नफोज्त करती है और वीडियो बनाते हैं तो क्या हुआ अगर हमारे देदी हैं हम से बड़ी हैं हम उनका नकल करते हैं तो नकल करने से क्या होता है एक प्रकार से समझ लो गुरू है हमारी जो हमें बताती हैं हो ही करते हैं अगर आप ऐसा मानते हो तो वही सच है मुझे बुरा नहीं लगता है अगर आप कहते हो दीदी का नकल कर रही है तो मुझे खुशी होती है कि चलो कोई कहता है ना कि दीदी की नकल करती हो अगर आप लोगों को बुरा लगता हो तो उसके लिए मैं माफी मागती हूँ लेकिन मुझे अच्छा लगता है जब आप बोलते हूँ कि आप दीदी का नकल करती हो तो तो गाइज आज हमारी मम्मी साम के समय जो है बना रही है दही बड़ा मुझे तो बहुत अच्छा लगता है दही बड़ा आप लोगों को भी पसंद है अगर पसंद हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताना और हम आप लोग के साथ रेस्पी सेयर जरूर करेंगे जो हमारी मम्मी दही बड़ा बना रही है अभी जानवी की कपड़े भी हैं सारे धुलने के लिए तो मैंने सोचा पहले आप लोगों से बात करना उसके बाद जानवी की कपड़े हैं गंदे कर दी हैं उसे भी दूलना है जानवी को भी फ्रेस कर दे कपड़े भी दूलने और बहुत दिन हो गये थे मैंने कोई फेस्पैक नहीं लगाया आप लोग बहुत दिनों से रिक्वेस्ट कर रहे थे ना कि भावी आपको यह अच्छा सा फेस्पैक बताईए जिसे लगाने से मेरे फेस्पैक ग्लोसा आ जाए मैंने सोचा क्यों ना मैं वाव का ही जो है मिरनल फेस्पैक आप लोग के साथ सेयर करूँ तो चलो उसे भी सेय करते हैं यार मैंके आये हैं तो थोड़ा इंजाय कर लें देखो कितने दिर रहते हैं मैं तो सोच रही हूं कुछ और दिन रहे लेकिन लगता है मेरे नहीं पाऊंगी जल्दी अपने सुसराल भी चले जाएंगे तो जब तक हैं आप लोग के साथ अपना मैंका ब्लाग सेय करते रहेंगे और आप लोग मुझे ऐसे पसंद करते रहें अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक और सेस्क्राइब कर देना और अपनी फैमली के साथ सेयर करना इसा तो मत बूलना क्योंकि भाई मैंका है तो मैंका मेरा हर किसी को दिखना चाहिए ना, क्योंकि यह हमारी जनम भूम है, मैं अपनी जनम भूम को बहुत मिस्स करती हूँ, यही तो मेरा जनम हुआ था, लेकिन मुझे सरमिन्दगी महसोस नहीं होती, यह मेरा कच्चा घर है न, तो क्या हुआ, पक्के हो या कच्चे हो, मकान तो मकान ही होता है, और है चलते हैं और थोड़ा फेस पैक भी लगा लें उसके बाद बहुत सारे काम है जानवी के कपड़े भी धुलने है और थोड़ा दही बरा भी खा लें और रेस्पी भी सेर कर दे आप लोग के साथ चलो थोड़ी दिर बाद मिलते हैं जीरा भुणा हुआ है अब इसे सिल्बटे पेसेंगी एकदम बारिकी से पीस लेंगी ममी ने उड़त का दाल पहले से ही फीस के रख दिया था और इसके बाद जीरे पीस रही है अब कड़ाई में जो मैं यहां बरा बना रही है उसे तेल में जो है चोटी चोटी पकोड़ी क तरह इसे तल रही है जो उड़त ममी पीशा था अब यहां पर ममी ने बना लिया इसके पहले से ही फेट के रखा था तो जो बारीकी से भुना हुआ जीरा ममी ने पीशा उसे भी इसमें डाल देंगी और काला नमक भी डालती है अगर आपको काला नमक कम पसंद है तो आप थो अच्छी तरह से चला ताकि जो नमक है अच्छे से मिक्स हो जाए कुछ इस तरीके से अब इसे प्लेट से धक देंगी जिसे बड़ा अच्छे से फूल जाए ममी आज ने उड़त की पकोड़ियां बनाई थी तो वही हम जानबी और जानबी के मामा अमी था हमारा चोटा भाई हम लोग बैटके खा रहे थे तो चलो तब तक खा लेते हैं उसके बाद हम थोड़ी देर बाद आप लोग उसे बात करते हैं करते हैं आप लोग बुरा मत मानना क्योंकि लाइट कट गई है और हमारे रूम में अंधेरा है आप लोग देख सकते हूं पीछे की पीछी का जो भीव है कुछ इस तरीके से दिख रहा है ना अंधेरा अंधेरा ब्लैक ब्लैक तो आप लोग कई दिनों से रिक्वेश्ट कर रहे थ जो कि जिसे लगाने से हमारे फेस पे ग्रोसा आ जाए और साधियों का सीजन आ रहा है तो फेस पे ग्रो तो रहना ही चाहित मैंने सोच आप लोग सच बोड़ रहे हूं क्यों ना मैं आज आप लोग के सास्थ यह करूं यह है वाओ का मिन्डरल फेस पैक इसकी जो पैकजिंग है काफी अच्छी है तो मैं आप लोग को दिखा दो यह जो है फेस पैक एक प्लास्टिक के डिब्बे में आता है अगर यह जमीन पे गिर जाएगा तो टूटेगा नहीं क्योंकि अगर काच का होता तो टूट सकता था लेकिन यह प्लास्टिक का है त तो चलो इसे हम आप लोगों को एक बार अपनी फेस पे लगा के दिखा देते हैं कि इसे लगाने से क्योंकि मैं एक बार इसे यूज कर चुकी हूँ और फिर भी हम आप लोग के साथ सेयर कर दें एक बार अपनी फेस पे लगा के नहीं तो आप लोग बोलोगे ना कि पता नहीं कैसा था, भावी ने इपने फेस पे लगा ये नहीं काई सब्सकूरों कर बता तो चलें एक बार इसे लगा के दिखा देते हैं किस ततरीके से लगाना है, आप सब्सके кноп跟大家 ने में देखो इतना ही और बचा है क्योंकि मैं इसे यूज करती हूं तो बहुत दिन हो गय थे ना मैंने यूज नहीं किया था तो मैं सोची क्यों ना मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूँ आप लोग ने बोलत मुझे याद आया कि हाँ है तो मेरे पास फेस्पेक तो चलो हम इसे एक बार अपने फेस पे लगा के दिखाते हैं तो इसे लगाने से पहले अपने फेस को एक बार साफ पानी से क्लीन कर लेना उसके बाद साफ तोलियों से अपने फेस को सुखा देना फिर उसके बार इस फेस्पेक को लगाना तो इस तरीके से इससे आसानी इसकी जो खुस्बू है ना बहुत ही अच्छी आ रही है अब जब भी फेस्पेक लगाना आखों के पास मत लगाना आखों से थोड़ा दूर ही लगाना कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हो तो जब तक हम इस फेस्पेक को लगाएंगे आप इसका रीब्यू देख लो ठीक है उसके बाद हम आप लोगों से थोड़ी देर बाद मिलते हैं तो गाइज यह है वाओ का मिनरल फेस्पेक चलो हम इसके बारे में कुछ आप लोगों को बता देते हैं बाकी इसमें बताने की कोई जरूरत नहीं है हमें इसके पैकेजिंग पर पूरा डीटेल में लिखा हुआ है आप खुदी पढ़के जान जाओगे लेकिन थोड़ा ब कि आखों के पास ना लगाए तो मैं बता दू कि इसमें क्या क्या पाया जाता है बीज मक्षन सकरकंद मीठा बदाम का तेल आधी बहुत कुछ पाय जाते हैं तो अगर आप लोगों को पसंद आए तो मैं इसका लिंक की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी आप वहां से चे आप लोग देख सकते हो संध्या हो चुकी है मम्मी यहां कप्रा धुल रही है और अमीत जो है मारा भाई जानवी को लेकर टहल रहे हैं और उस खाट पर अम्मा बैठी हुई है तो हमारे घर के बाहर का भीव है तो साम के समय कुछ इस तरीके से लगता है आप लोग देख स अब थोड़ी दिर बाद मिलते हैं ठीक है आप है शोकी नहीं है अ यहां देख सकते हो यहां पर सब्सक्रीוה के पास पस्राइब है 양ा पर अच्छे और फूल का दो नहीं है आप लोग देख सकते हो तो चलो हमें भी कपड़ा धुलना है ममी ने दूल लिया है अब हमें बुला रहे हैं बोले एकदम साम होती चली जा रही है चलो जल्दी से धूलो ठंडी भी बढ़ गई है और लेट हो जाएगा कपड़ा धुलने में तो हम चलो फटा-फट दूल द खा लेते हैं हम और ममी ही बचे थे अमित मेरा भाई खाके चला गया जान भी भी सो गई है और ममी से हम कुछ बाते कर रहे थे तो मेरी प्यारे दोस्तों अब हम आप लोगों से अभी ही गुड़ नाइट भोल देते हैं और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में झाल झाल